आप देख रहे हैं Live7.
नमस्कार, Live7 विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्ञान रंजन। विशेष में आज हम चर्चा करेंगे टाइगर जयराम की गिरफ्तारी, चंद्रप्रकाश और मथुरा पर कितनी पड़ेगी भारी। दोस्तों, आज बोकारो में एक राजनीतिक घटनाक्रम हुआ, एक बेहद जो कह सकते हैं सिनेमाई अंदाज में जो है घटना हुए हैं। घटना यह है कि टाइगर जयराम महतो गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र से नामांकन करने के लिए गए थे। वहां पर नगरी थाना की पुलिस, रांची के नगरी थाना की पुलिस उपस्थित पहुंची हुई थी। पूरे चाक चौबंद व्यवस्था थे वहां पर, और जैसे ही नामांकन करके वापस निकलते हैं टाइगर जयराम महतो, उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। गिरफ्तारी के बाद टाइगर जयराम महतो बार बार पुलिस से पूछे कि भाई किस मामले में उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है, क्यों गिरफ्तार किया जा रहा है, कोई हमको सूचना तक नहीं दिया गया, फोन तक नहीं किया गया, और अचानक से जब मैं नामांकन कर रहा हूं तब मुझे गिरफ्तार कर किया जा रहा है। तो इसके बाद पुलिस कोई जवाब नहीं देती है। दिन भर ये घटनाक्रम चलता रहा। आज आप देखें पूरे दिन ये मामला जो है सो बोकारो में तूल पकड़ता रहा। और अब जो बड़ी खबर आ रही है सामने में अभी तक की, टाइगर जयराम महतो कहाँ है पता नहीं है। उनकी गाड़ी जो थी वो खाली, जैसा कि हमारे संवाददाता ने वहां से बताया, वो खाली गाड़ी उनकी निकल गई है। टाइगर जयराम महतो को 20 मिनट का समय दिया गया था पुलिस के द्वारा जनसभा करने के लिए नामांकन के बाद, और उस जनसभा में टाइगर जयराम के समर्थकों और पुलिस के बीच नोकझोंक हुई, काफी देर तक नोकझोंक हुई है। और इसी बीच में पुलिस टाइगर जयराम को वहां से ले गई या टाइगर जयराम अपने समर्थकों के साथ कहीं निकल गए हैं, ये अब तक खुलासा नहीं हुआ है। हालांकि इस पर बहुत जल्द स्पष्टीकरण आ भी जाएगा, पुलिस भी अपनी बातें सामने रखेंगी, बहुत जल्द सामने आएगा। पुलिस के पास होंगे जयराम महतो तो पुलिस इस बात का खुलासा करेगी। और इस बीच जब मीडिया के द्वारा बोकारो एसपी से, बोकारो डीसी से बात की जाती है, बोकारो डीसी का ये कहना हुआ दिन में कि भाई हम लोग तो नामांकन प्रक्रिया में लगे हुए, मुझे पता नहीं है बाहर क्या हो रहा है। बोकारो एसपी ने भी अनभिज्ञता जताई उनकी गिरफ्तारी का। रांची के एसएसपी से भी बात करने का मीडिया कर्मियों ने प्रयास किया, बात नहीं हो पाया। तो अब टाइगर जयराम को जो गिरफ्तार किया गया वो मामला 2022 का है। वो झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के बैनर तले भाषा जो उस समय 60-40 नए चलतों का जो आंदोलन चल रहा था झारखंड में, और इसके अलावा 1932 आधारित खतियान नीति का जो आंदोलन चल रहा था, इसको लेकर के टायराम, टाइगर जयराम महतो लगातार आंदोलन कर रहे थे और उसी क्रम में विधानसभा का जो सत्र चल रहा था उस दौरान वो विधानसभा का घेराव करने निकले थे। वहीं पर उनके ऊपर केस बना था और उसी केस के को लेकर के आज नगरी पुलिस एक डीएसपी के साथ बोकारो गई थी। बोकारो समाहरणालय में उनको गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद उनको सभा करने के लिए छोड़ा दिया और सभा के बाद अभी तक ये अबूझ पहेली बनी हुई है कि टाइगर टाइगर जयराम महतो कहाँ हैं। हालांकि कोई स्पष्ट नहीं कह पा रहा है, पुलिस की ओर से भी जवाब नहीं आ रहा है। बहरहाल टाइगर जयराम की गिरफ्तारी कितनी पड़ेगी भारी, क्योंकि तीन महतो कैंडिडेट गिरिडीह संसदीय क्षेत्र में हैं। चंद्रप्रकाश चौधरी जो ajsu के कैंडिडेट हैं, 2019 में वो चुनाव जीते थे गिरिडीह संसदीय क्षेत्र से, ढाई लाख से ज्यादा वोट से चुनाव जीते थे। जगन्नाथ पूर्व शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो, स्वर्गीय जगन्नाथ महतो को हरा करके वो झारखंड मुक्ति मोर्चा के कैंडिडेट थे जगन्नाथ महतो, उनको हरा करके वो चुनाव जीते थे। और इस बार चंद्रप्रकाश चौधरी के सामने झारखंड मुक्ति मोर्चा के मथुरा प्रसाद महतो, जो तीन टर्म के विधायक हैं, पूर्व मंत्री रह चुके हैं झारखंड सरकार में, उनको खड़ा किया गया है। झारखंडी भाषा संघर्ष समिति जो जेएल केएम के तहत चुनाव आयोग की तरफ से जो मान्यता मिली है, जेएल केएम के कैंडिडेट हैं टाइगर जयराम महतो। टाइगर जयराम महतो छात्रों के बीच, युवाओं के बीच उनकी अच्छी पकड़ है, अच्छी खासी पकड़ है। और इसके बाद से लगातार जिस तरह से वो गिरिडीह संसदीय क्षेत्र में, और बड़ी बात यह है कि आठ संसदीय क्षेत्र में उन्होंने कैंडिडेट उतारे हैं जेएलकेएम के, तो ये बड़ी बात है क्योंकि अगर आप देखेंगे भाजपा के बाद अगर सबसे ज़्यादा किसी एक दल का कैंडिडेट है झारखंड में जो जेएलकेएम है, क्योंकि सात कैंडिडेट जो हैं congress पार्टी के हैं, पांच कैंडिडेट झारखंड मुक्ति मोर्चा के हैं, तो ये बड़ी बात हो जाती है कि एक पहली मर्तबा चुनाव लड़ने के लिए आई हुई पार्टी आठ जगहों से अपने प्रत्याशी को देती है। तो ये सारे चीज में आखिर गिरफ्तारी का कितना प्रभाव पड़ेगा चुनाव पर, या उनको गिरफ्तार किया गया या फिर छोड़ दिया गया, ये जब तक खुलासा नहीं होता तब तक नहीं कहा जा सकता। आज विशेष करने में जो विलंब हो रहा है इसके पीछे भी वजह यही है कि इस विषय पर पूरी तरह से जानकारी इकट्ठा नहीं हो पा रही थी कि जय टाइगर जयराम महतो कभी हुआ गिरफ्तार कर लिए गए, फिर हुआ छोड़ दिए गए, फिर हुआ गिरफ्तार कर लिए गए, 20 मिनट का समय दिया गया चुनावी सभा के लिए, ये सारी बातें आ रही थी। इस बीच गिरफ्तारी के बाद टाइगर जयराम महतो ने क्या कुछ कहा वो मैं आपको पहले सुनाता हूं।
महीना पहले हम लोग विधानसभा के सामने प्रदर्शन किए थे। उस समय उस समय के डीएसपी का भी बयान था महोदय का कि किसी भी बच्चों पर एफआईआर नहीं होगा, और आज चोरी छिपे एफआईआर होता है, वो एफआईआर ऑनलाइन भी नहीं दिखता है, ना उसका 41 का नोटिस आता है।
अभी आपको जनसभा में जानी थी जयराम जी, लेकिन जनसभा में जाने से भी रोका जा रहा है आपको।
हम वही कह रहे हैं कि आप हमको जनसभा में जाने दीजिए, फिर हमें डिटेन कर लीजिए।
आखिर नामांकन कर देते हैं आपका
क्या होगा,
ये बहुत दुर्भाग्य है।
गिरफ्तारी क्यों?
क्या होगा अगर आपकी गिरफ्तारी होती है?
अरे भाई तो ये आचार संहिता लगा हुआ डेढ़ महीना हो गया, अब उस समय अरेस्ट कर लेते हैं, या फिर उस समय हमें हम तक अगर जानकारी आती तो बेल तो कर लेते हैं। हाँ दे भैया।
तो आपने सुना, टाइगर जयराम महतो ने साफ तौर पर कहा कि उन्हें कोई सूचना नहीं दी गई कि उनकी गिरफ्तारी क्यों की जा रही है, किस मामले को लेकर के उनके पूर्व में कोई सूचना नहीं दी गई, अचानक पुलिस आती है और उन्हें गिरफ्तार करती है। तो ये भी गलत है, सूचना देनी चाहिए और जब वो सभा करना चाहते हैं उनको सभा की अनुमति मिलनी चाहिए और वो सभा की अनुमति के लिए भी डीसी से बात भी कर रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। बहरहाल मामला 2022 का है और 2022 में आपको याद होगा झारखंड में एक बारगी टाइगर जयराम महतो का नाम काफी चर्चा में आया था और वजह साफ है, बेरोजगारी की मार झेल रही झारखंड की जनता, झारखंड के युवा, जब टाइगर जयराम महतो उनको एक आस देकर के आगे निकलते हैं और खास करके उन मुद्दों को लेकर के आगे निकलते हैं जिन मुद्दों के को लेकर के झारखंड में सिर्फ और सिर्फ अलग राज्य बनने के बाद से राजनीति होती रही है, उन मुद्दों को लेकर के वो मुखर होते हैं। छात्रों का एक बड़ा वर्ग उनके साथ जुड़ता है, खास करके जो स्थानीय नीति को लेकर के, झारखंडी भाषा और संस्कृति को लेकर के जिस तरह से वो बात को आगे करते हैं, 60-40 नए चलतों का नारा देते हैं। 60-40 मीन्स कि 60% रिजर्वेशन है और 40% अनरिजर्व सीट है, इसको लेकर के वो आगे बढ़ रहे थे और इनको युवाओं का भरपूर साथ मिल रहा था। और धीरे धीरे करके टाइगर जयराम महतो ने एक संगठन स्थापित कर लिया, झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति का, और उस संगठन के माध्यम से वो लगातार गिरिडीह क्षेत्र में मुखर थे। धनबाद, गिरिडीह, बोकारो वाले एरिया में वो मुखर थे। आपको बता दें कि जिस एरिया में वो मुखर थे, गिरिडीह संसदीय क्षेत्र का जो भी विधानसभा क्षेत्र आता है उन्हीं एरियाज में आता है, जैसे बोकारो जिला का गोमियो और बेरमो, धनबाद जिला का बाघमारा और इसके बाद गिरिडीह जिला का गिरिडीह और डुमरी। तो ये सारे संसदीय सीट जो है सो आते हैं, आ, विधानसभा सीट आते हैं गिरिडीह संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत। दो दो सीटें बोकारो, धनबाद और गिरिडीह जिला की दो दो विधानसभा की सीटें जो हैं वो आपके गिरिडीह संसदीय क्षेत्र में आते हैं। टुंडी और बाघमारा धनबाद जिला में है। और इसमें अगर आप देखेंगे तो टाइगर जयराम महतो की चर्चा उस समय भी हुई थी जिस समय पूर्व मंत्री स्वर्गीय जगन्नाथ महतो का निधन हुआ था और उसके बाद डुमरी में उपचुनाव हो रहा था। ये कहा जा रहा था कि टाइगर जयराम महतो अपनी संसदीय पारी यानी चुनावी पारी की शुरुआत जो है सो वो करेंगे डुमरी उपचुनाव से, लेकिन उस समय वो नहीं चुनाव लड़े। बाद में गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र से उनको चुनाव लड़ना था और गिरिडीह में लगातार वो मेहनत कर रहे थे, लगातार जो है सो अपने आप को पूरी तरह से झोंक रखा था गिरिडीह संसदीय क्षेत्र में। और इसके बाद एक माहौल बना, जैसा कि उन्होंने भी अपने वक्तव्य में कहा कि चंद्रप्रकाश चौधरी और और मेरे और मथुरा प्रसाद महतो तीन कैंडिडेट के बीच में है कि चंद्रप्रकाश चौधरी यानी ajsu और झारखंड मुक्ति मोर्चा में जो सीधा मुकाबला होता था, मेरे आने से त्रिकोण हो गया है।
और एक बड़ा युवा वर्ग का उनके साथ जुड़ना, ये कान खड़े तो सभी कैंडिडेट के हो गए थे और पहले से भी लग रहा था कि जिस तरह से युवाओं का सपोर्ट मिल रहा है और सोशल मीडिया पर जिस तरह से इनकी पूरी टीम जुड़ी हुई है, सोशल मीडिया के माध्यम से जो है सो बा, आ, अपने बातों को आगे ले जाते हैं, तो उसके बाद से ही ये चीज़ें सामने आ रही थी। लेकिन गिरफ्तारी क्यों हुई, गिरफ्तारी की सूचना क्यों नहीं देगी दी गई, ये तो पुलिस आ, के लोग ही बता सकते हैं, जो वहाँ के एसपी होंगे, बोकारो के एसपी होंगे या फिर रांची पुलिस गई है तो रांची के वरीय पुलिस अधिकारी इस विषय पर बात करेंगे, बताएंगे कहाँ से निर्देश मिला था। लेकिन ये सवाल जो जयराम महतो का है कि भाई सूचना मिलनी चाहिए थी, अगर आप गिरफ्तार करने आ रहे हैं तो इसकी सूचना मिलनी चाहिए थी कि आपको इस मामले में गिरफ्तार किया जाता। अगर मैं भागता तो मैं भगोड़ा साबित होता, लेकिन कोई पूर्व सूचना नहीं देकर के सीधे गिरफ्तार करने के लिए आ गई है पुलिस, वो भी उस समय में जबकि आचार संहिता लगे हुए डेढ़ महीने हो गए हैं और इसके बाद पुलिस आकर के आ, उन्हें गिरफ्तार करती है। अगर उनके ऊपर मामला था कुछ जिसमें वो बेल नहीं ले पाए थे तो वो उसको देते, वो कोर्ट से जाकर के उसके लिए बेल प्रक्रिया भी आगे बढ़ाते। सीधे गिरफ्तारी की और आकर के उनको जो है सो रोकने का प्रयास किया जा रहा है और उन्होंने दोनों ही दलों पर आरोप लगाया, राज्य सरकार पर भी, केंद्र सरकार पर, यानी भाजपा ajsu गठबंधन पर भी, एनडीए गठबंधन पर भी और इंडी गठबंधन पर भी उन्होंने आरोप लगाया कि दोनों ही डर गए हैं और यही वजह है कि इस तरह के इस तरह से वो उनको गिरफ्तार कराया कराया जा रहा है, उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। बहरहाल सवाल ये उठ रहा है अब कि पहले तो स्पष्ट नहीं है कि वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं या नहीं कर लिए गए हैं, क्योंकि सभा में गए उसके बाद भगदड़ हुई है, भगदड़ के बाद से वो कहाँ है अभी पता नहीं है। अब तक जो रिपोर्ट मेरे पास आ रही है, जो जानकारी आ रही है, वो पता नहीं चल पा रहा है कि वो कहाँ पर पुलिस के पुलिस उनको के साथ पुलिस अपने साथ उनको ले गई है या कार्यकर्ता उनको अपने साथ ले गए हैं। अब ये कुछ देर में, कुछ पल में वो स्पष्ट होगा। लेकिन गिरिडीह जो महतो बहुल अगर देखेंगे तो प्रत्या आप जनसंख्या वाइज देखेंगे आप तो महतो बहुल क्षेत्र है, कुर्मी बहुल क्षेत्र है। खास करके जो एरिया है गोमिया का, उसके बाद डुमरी का, ये सारे एरिया जो है, जो विधानसभा क्षेत्र है, यहाँ पर कुर्मी मतदाताओं की बहुलता सबसे ज़्यादा है। वैश्य मतदाता हैं वहाँ पर, यादव मतदाता कुछ हैं, तो ट्राइबल मतदाता कुछ एरिया में है, जैसे वहाँ पर गिरिडीह विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत ट्राइबल मतदाता भी कुछ जगहों पर हैं। तो इस बीच में जिस तरह से टाइगर जयराम महतो जो है सो स्थानीयता की बात को लेकर के युवाओं के बीच में अपनी पैठ बढ़ाई है, रोजगार के मुद्दे पर अपनी पैठ बढ़ाई है, और जिस तरह से युवाओं का झुकाव उनके साथ जो कार्यक्रम होते हैं, आज की ही बात कर लें तो जो जानकारी आई है कि बीस हज़ार से ज़्यादा युवा और सिर्फ वहाँ पर जो चुनावी सभा उनकी होनी थी नामांकन के बाद, उसमें जो भीड़ देखी जा रही थी उसमें युवाओं की संख्या, अधिकांश संख्या युवाओं की ही थी। तो जाहिर तौर पर युवाओं के बीच में टाइगर जयराम की एक अपनी छवि बनी है और छवि बनने का मुख्य वजह है कि जिन मुद्दों को लेकर के राजनीति होती रही है झारखंड में, जिन मुद्दों को राजनीति से मरे नहीं उसको जीवित रखा जाए, उस पर सभी राजनीतिक दल प्रयास करते रहे हों, उस मुद्दों को के निपटारा के लिए जिस तरह से उन्होंने आंदोलन किया और खास करके छात्रों को जो बेरोजगारी की दंश झेल रहे हैं, रोजगार के मायने में, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो या फिर सरकारी नौकरी में, जिस तरह से उन्होंने मुखर होकर के युवाओं का आवाज़ बनने का काम किया है, इसको लेकर के आंदोलन भी हुए थे। और उसी में से एक विधानसभा घेराव का मामला था जिस पर जिन, जि, जिस मामले में उनको 2022 में उनके ऊपर मामला दर्ज हुआ था और उसी को लेकर के 2022 के मामले को लेकर के अभी जो है सो उनकी आ, उनको गिरफ्तार करने के लिए पुलिस गई हुई थी। बहरहाल अब देखना है कि टाइगर जयराम अगर सही मायने में गिरफ्तार हो गए हैं तो इसके बाद गिरिडीह का समीकरण क्या बनेगा। क्या युवाओं का जो मॉब है, युवाओं का जो झुकाव है, जो मोदी फैक्टर में भी युवाओं का झुकाव काम करता है, क्योंकि आप अगर प्रधानमंत्री मोदी के चुनावी जीत के आकलन को देखेंगे तो 70 परसेंट युवाओं का झुकाव जो था सो वो प्रधानमंत्री मोदी के पक्ष में रहा था 2014 के चुनाव में। 2019 के चुनाव में वो परसेंटेज और 12-13 फीसदी बढ़ गया था। देश के 80-82 परसेंट युवा प्रधानमंत्री मोदी को समर्थन कर रहे थे। और अब जब 2024 का चुनाव हो रहा है, ऐसे में एक संसदीय सीट पर जहां पर कि युवाओं के बीच अपनी पैठ बनाकर चुनावी मैदान में उतरे टाइगर जयराम महतो को जब गिरफ्तार किया जाता है या गिरफ्तारी हुई या नहीं हुई, जो खुलासा हो जाएगा उसका थोड़ी देर में, तो इसका इंपैक्ट क्या पड़ने जा रहा है? क्या मोदी के जय श्री राम के आगे टाइगर जयराम की जो युवा सेना है वो भारी पड़ेगी, या मथुरा प्रसाद महतो को मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है? ये सारे चीजें 4 जून को पता चलेंगी। लेकिन जो स्थिति बनी हुई है गिरिडीह संसदीय क्षेत्र में, उसमें पहले से त्रिकोण तो बना हुआ ही था, लेकिन आज के इस प्रकरण ने, आज जो ये प्रकरण हुआ है समाहरणालय परिसर, बोकारो समाहरणालय परिसर में, इसके बाद से एक अलग माहौल गिरिडीह संसदीय क्षेत्र में क्रिएट हो रहा है और इसमें किसके ऊपर गाज गिरेगी ये कहना मुश्किल है। क्या टाइगर जयराम के लिए ये संजीवनी बन सकती है, ये देखना दिलचस्प होगा, या फिर चंद्रप्रकाश चौधरी जो है सो जो फूल के साथ फल चढ़ा रहे हैं भगवान श्री राम को, फूल के साथ मिलकर फल चढ़ा रहे हैं, तो वो फूल खिला ही रहेगा वहाँ पर, उनको फल मिल जाएगा वहाँ से फिर से 2024 में। ये सारे कुछ चा-, 4 जून को आपको पता चलेंगे। बहरहाल आज के विशेष में इतना ही। आप हमारे साथ जुड़े रहें, हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आप देख रहे हैं Live7.